जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास इलेवेंथ का हिस्ट्री का चैप्टर थ्री, तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, इस चैप्टर के जितने भी इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड एमसीक्यू क्वेश्चन है जो कि आपके क्लास इलेवन बोर्ड में बार बार पूछे जाते हैं, उन्हीं क्वेश्चन को आज की इस वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों आप सभी लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। यदि दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते हैं तो मैं आपको गारंटी के साथ कर सकता हूँ कि आपका ये जो हिस्ट्री का चैप्टर थ्री है, तीन महाद्वीपों में फैला साम्राज्य, इस चैप्टर से एक भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन छूटने की संभावना नहीं, क्योंकि दोस्तों इस चैप्टर में जितने भी इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन है जो कि इस वीडियो में कवर करा दिया है, ठीक है। तो दोस्तों आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत सारे क्वेश्चन के आंसर आपको लोगों को पहले से पता होगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों आपको रिविजन के उद्देश्य से आपको हर एक क्वेश्चन कर लेना है और आप बीस क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन के आंसर आप सही सही कर पाए प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया दोस्तों कि रोमन साम्राज्य के अंतर्गत डैश क्षेत्र आता है। दोस्तों ये जो रोमन साम्राज्य है इसके अंतर्गत कौन कौन से क्षेत्र आते थे? तो दोस्तों इस चैप्टर का जो नाम है वो तीन महाद्वीपों में फैला साम्राज्य, ठीक है। तो यूरोप का भी क्षेत्र आता था दोस्तों, पश्चिमी एशिया का क्षेत्र भी आता है, उत्तरी अफ्रीका का भी क्षेत्र आता है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ये सभी दोस्तों रोमन साम्राज्य के अंतर्गत आते हैं। अन्य ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दूसरा में क्या पूछा गया कि पेपायरस क्या था। दोस्तों काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार क्लास इलेवन का फाइनल बोर्ड एग्जाम में पूछा गया। सभी लोग, आप सभी लोग वीवीआई कर लीजिएगा। ये जो पेपायरस था ये एक पौधा था, ठीक है। तो option number B right answer होगा पौधा। दोस्तों ये जो पेपायरस है ये कहाँ पर पाया जाता था? तो नील नदी के किनारे पाया जाता, ठीक है। कई बार क्वेश्चन में पूछा गया कि पेपायरस का पौधा कौन सा नदी के किनारे पाया जाता था? तो नील नदी के किनारे पाया जाता था। और ये जो पौधा था दोस्तों इस पर जो पांडुलिपि होते थे उन पर लिखा जाता था इसी पौधे के पत्ते पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि पांडुलिपि से क्या अभिप्राय है। काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, जो पांडुलिपि है इससे आप क्या समझते हैं? तो दोस्तों हाथ से लिखी पुस्तक को दोस्तों पांडुलिपि कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर होगा, हाथ से लिखी हुई पुस्तक, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन बताए रहे ये सभी क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फुल होने वाले, इसलिए आप सभी लोग इस क्वेश्चन को अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन फोर में क्या बोल रहा है कि रोम और डैश के लोग आपस में प्रसिद्ध प्रतिद्वंदित थे या आपस में लड़ते थे। दोस्तों ये रोम के लोग हैं वो किससे हमेशा लड़ाई झगड़ा करते रहते थे, ये आपसे पूछा गया, ठीक है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी होगा ईरान। ईरान से दोस्तों रोमन साम्राज्य के जितने जो लोग हैं उनका काफ़ी ज़्यादा युद्ध होते रहता था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन फाइव में क्या बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किसे रोमन साम्राज्य के हृदय कहा जाता है। दोस्तों आपको बताने में इनमें से किसे जो है वो रोमन साम्राज्य का हृदय कहा जाता है, ठीक है। तो दोस्तों option number question number five का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा भूमध्य सागर। ये दोस्तों भूमध्य सागर जो है वो रोमन साम्राज्य का हृदय कहा जाता है। आने option number C right answer हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन सिक्स में क्या बोल रहा है कि प्रथम सम्राट अगस्टस ने सत्ताईस सौ ईसा पूर्व में जो राज्य स्थापित किया था उसे क्या कहा जाता था। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो राइट आंसर है वो जो ऑप्शन नंबर बी प्रिंसे प्रिंसिपेट कहा जाता है, ठीक है। Option number B right answer होगा प्रिंसिपेट।
अगला क्वेश्चन सेवेंथ में क्या बोल रहा है कि सेनेट रोम में एक संस्था थी जिसमें डैश वर्ग को शामिल किया जाता था। दोस्तों ये जो सीनेट है ये रोम की एक संस्था थी जिसमें से कौन सा वर्ग के लोगों को शामिल किया जाता था, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया, ठीक है। तो दोस्तों इसमें कुलीन वर्गों को भी शामिल किया जाता था, अभिजात वर्गों को भी शामिल किया जाता था, जमींदारों को भी शामिल किया जाता, जाता था। तो उपरोक्त यहाँ पे सही भी राइट आंसर होगा, ये सभी, इन सभी को दोस्तों रोम सेनेट के रोम के संस्था में शामिल किया जाता था, ठीक है। अगला क्वेश्चन एट में क्या बोल रहा है कि दिनारियस क्या था। दोस्तों दिनारियस एक सिक्का था, आप सभी को पता पता होगा कि जो दिनारियस था एक सिक्का था, बट आपसे क्वेश्चन में पूछा गया कि दिनारियस जो था ये किस चीज़ का सिक्का था, ठीक है, कौन सा धातु से बनाया जाता था। तो दोस्तों दिनारियस जो है एक चांदी का सिक्का हुआ करता था। आने option number B right answer होगा, चांदी का सिक्का, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किस किसे सम्राट ने सेनेटर के सेना में सेवा करने पर पाबंदी लगा दी थी। दोस्तों इनमें से कौन सा सम्राट जो है जो कि सेनेटर के सेना में सेवा करने पर पाबंदी लगा दी थी। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा गैलिनस, ठीक है। गैलिनस जो है दोस्तों ये सेनेटर के सेना में सेवा करने पर पाबंदी लगा दिया था, ठीक है। Option number C right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन टेन में क्या पूछा गया कि रोमन साम्राज्य के राजनीतिक इतिहास के तीन मुख्य खिलाड़ी कौन-कौन थे। दोस्तों आपको बताना है कि जो रोमन साम्राज्य है इसके मुख्य तीन खिलाड़ी इतिहास खिलाड़ी कौन-कौन थे। तो सम्राट भी इसका काफ़ी ज़्यादा योगदान होता था, अभिजात वर्ग भी इनका ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा योगदान होता और सेना का भी काफ़ी ज़्यादा योगदान होता था, ठीक है। तो option number D right answer उपरोक्त सभी, ये सभी दोस्तों इतिहासकार के तीन मुख्य खिलाड़ी थे, ठीक है। Option number D right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन इलेवन में क्या पूछा गया है कि ईरान में ससानी वंश कब उभर कर सामने आया। दोस्तों ये जो ईरान में ससानी वंश उभर कर आया था ये कौन सा ईस्वी में उभर कर आया था, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया, ठीक है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दो सौ पच्चीस ईस्वी में आया था, ठीक है। Option number C right answer हो जाएगा। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये बोर्ड एग्जाम के दृष्टिकोण से, तो आप सभी लोग भी आई कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि रोमन साम्राज्य की आधुनिक विशेषता थी। दोस्तों ये जो रोमन साम्राज्य है इसकी एक आधुनिक विशेषता क्या थी। तो दोस्तों ये जो रोमन साम्राज्य है यहाँ की एक मुख्य विशेषता क्या थी कि यहाँ पे जो दोस्तों एकल परिवार के लोग लोग रहते थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर होगा, एकल परिवार यहाँ की एक मुख्य विशेषता थी। अगला क्वेश्चन थर्टीन में क्या पूछा गया है कि एफोरा शब्द का संबंध किससे है। दोस्तों ये एफोरा का शब्द है, इस शब्द का संबंध इनमें से किससे है, ठीक है। तो दोस्तों एफोरा शब्द का जो संबंध है वो है मटके या कंटेनर से, ठीक है। Option number B right answer होगा, मटके या कंटेनर। दोस्तों ये जो मटके या कंटेनर में दोस्तों लिक्विड चीज़ों को रखा जाता है, जैसे में जूते का तेल होता था, शराब होता था, इन सभी चीज़ों को इसके अंतर्गत रखा जाता था, ठीक है।
अगला क्वेश्चन फोर्टीन में क्या बोल रहा है कि रोम में मोटी टेस्टेक्यो स्थल पर लगभग डैश से अधिक मटकों के अवशेष मिले। दोस्तों रोमन साम्राज्य में जो है ये जो मटकी के अवशेष मिले थे वो कितने करोड़ मटके के अवशेष मिले थे? तो दोस्तों फोर्टीन नंबर राइट का राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी होगा पाँच करोड़, ठीक है, पाँच करोड़ मटके का अवशेष वहाँ से मिला था, यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन फिफ्टीन में क्या बोल रहा है कि सिकंदर यूनान के किस राज्य के शासक थे? दोस्तों ये जो सिकंदर है ये यूनान के कौन से राज्य के शासक थे, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया, ठीक है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो मकदुनिया, ठीक है, मकदुनिया के ये शासक थे। अगला क्वेश्चन सिक्सटीन में क्या पूछा गया है कि ईसाई धर्म रोमन साम्राज्य का राजकीय धर्म कब बना? दोस्तों ये जो ईसाई धर्म है ये रोमन साम्राज्य का राजकीय धर्म कब बना था? तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी होगा चौथी शताब्दी ईस्वी में बना था, ठीक है, option number D right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन सेवनटीन में क्या बोला गया है दोस्तों कि ईसाई धर्म को रोमन साम्राज्य में आधिकारिक धर्म किस सम्राट ने बनाया था? दोस्तों ये ईसाई धर्म है इसको रोमन साम्राज्य में आधिकारिक धर्म जो है ये कौन सा सम्राट के द्वारा बनाया गया था? तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कॉन्स्टेंटाइन के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है एटीन में कि रोमन शहरी जीवन में स्पेक्टुला नामक मनोरंजन शो वर्ष में कम से कम कितने दिन होता था? दोस्तों ये जो मनोरंजन है ये वर्ष में कितने दिन होता था, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया, ठीक है। तो दोस्तों ये जो मनोरंजन है वर्ष में एक सौ छिहत्तर दिन होता था, option number C right answer होगा एक सौ छिहत्तर दिन। अगला क्वेश्चन नाइनटीन में क्या पूछा गया दोस्तों कि रोमन साम्राज्य का चांदी का सिक्का जो कि दिनारियस था का वजन कितना था? दोस्तों ये रोमन साम्राज्य में चांदी का सिक्का जो दिनारियस था इसका वजन कितना था, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया, ठीक है। तो दोस्तों नाइनटीन का जो राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा फोर पॉइंट फाइव ग्राम, ठीक है, साढ़े चार ग्राम इसकी वजन थी। अगला क्वेश्चन बीस है जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों कि स्पेन डैश के व्यापार के लिए प्रसिद्ध था। दोस्तों ये जो स्पेन है ये किस लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस था, काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध था? तो दोस्तों ये जो स्पेन है ये जूतेन के तेल के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस था। आने ऑप्शन नंबर पहला राइट आंसर होगा जूतेन का तेल। तो दोस्तों इस प्रकार से हम लोग टोटल बीस इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन को कर लिए। और आप बीस क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन का आंसर आप सही सही कर पाए, प्लीज ईमानदारी पूर्वक कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा। और दोस्तों यदि आप class 11 का बोर्ड में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो ज़्यादा कुछ भी नहीं करना। करना क्या है दोस्तों, इस बार जो मॉडल सेट आया, पिछले बार जो मॉडल सेट आया, उन सभी मॉडल सेट को आपको एक बार अच्छी तरह से पढ़ लेना है। तो दोस्तों मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से आप जाकर के वीडियो को देख सकते हैं। वहां पे एक वीडियो बनाया गया दोस्तों जिसमें तीन मॉडल सेट को करवाया गया, ठीक है, तो उसको देख ले और आप chapter by chapter important question को कर ले, ठीक है। तो दोस्तों इससे पहले यदि आपने चैप्टर को नहीं देखा है तो प्लीज़ इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर हर हर एक चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख ले, ठीक है। दोस्तों यदि आप chapter by chapter important question को पढ़े रहेगा और आप किससे क्वेश्चन में कहीं से भी पूछ देगा तो आप गलत करने की संभावना नहीं रहेगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों जब आप क्वेश्चन को नहीं पढ़ेगा और वहाँ पे क्वेश्चन पूछ देता था तो लगने लगता पता नहीं क्वेश्चन कहाँ से आ गया। इसलिए दोस्तों आपको हर एक चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक बार अच्छी तरीके से पढ़ लेना, ठीक है। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उन लोगों को तहे दिल से धन्यवाद, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि दोस्तों क्वेश्चन को टाइपिंग करने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगता है। तो दोस्तों आपकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है।